बाड आपदा से बचाओ को लेखत दुर्ग के शिवनात नदी में SDRF ने किया मौक डिल इस अवसर पर दुर्ग कलेक्टर सूसरी चौधरी ने तयारियों का जैजा लिया। के दौरान शिवनात नदी में ग्रामिन जन लकडी या छोटे-छोटे बोड के माध्यम से नदी पार करते समय बोड पल्टी हो जाने एवं गाव में पाई भर जाने किस्तिती में किस प्रकार से जिले में उपलब्द मोटर बोड, स्क्यूबा, डाइविंग, अंडर वाटर क के वस्तूओं का प्रयोकर बाड बचाओ कारे का लाइव डेमो क्या गया? सर तैरना आता है ना? वह मॉग्डिल के दोरान, SDRF की टीम ने कई महत्तुपून बचाओ अवियानों का अभ्यास कराया. इनमें नदी में डूबने वाले व्यक्तियों का बचाओ, तेज बहाओ में फसील लोगों को सुरक्षिर स्थान पर पहुँचाना. और बार के दोरान, शतिग्रस तहीं मारतों में फसील लोगों को निकालना शामिल था. इस अभ्यास में आधुनिक वचाओ करणों और तकनिकों का भी प्रदर्शन किया गया, जिससे टीम को वास्तवी कापदा के समय इन उपकरणों का सही और प्रभावी उप्योग करने का अनुभव प्राप्त हो सके. मौकड्रिल के दोरान, श्थाने प्रशासन और नागरिकों को भी शामिल किया गया, ताकि उन्हें आपदा के समय सही कदम उठाने और SDRF की सहायता करने की जानकारी मिल सके. खौतलब है कि जिले में शिवनात नदी के आसपास के बहुं से गाउं प्रभावीत होते हैं, बार प्रभावीत शेत्र के ग्रामिनों को घरों में उपलब्द होने वाले समगरियों जैसे टीपा, भगोना, ड्रम, मटका, ट्यूब, आत्यादी, समगरियों को और राफ्ट बनाना, एडियें अर्विंदिक्का, सहीत अन्य पुलिस स्वास, राजयाफदा, मूच, चनबर और नगर सिना के दल एवं गुरामिन जन उपसित रहे, इस सम्मन में दुरुप कलेक्टर और SDRF के जिकारियों ने जानकारी दी, को सब्सक्राइब आती है, तो हमारी टीम पूरी कितनी उस आफ्टा से पढ़ने के लिए बित्याइब एक और सवाल है, मांसुन के पूरे हम लोग मांसुन करते हैं, और इसका उदेश है रहता है कि आगामे जो अगर मांसुन आने वाला है, और काफी यहां पे दो-तिन नदियां हैं, बड़ी नदियां हैं, उसमें अगर जलस्तर की बिद्धी होती है, कोई वेक्ती फसा हुआ है, या कोई सुसाइट कर रहा है, या तो अन्यम कोई जूब रहा है, तो उसके लिए हमारी क्या तेयारी है, और लोगों को भी हमें जागरुक करना हमारा उदेश है, कि लोग घरीलू संसाधन जो हैं, जैसे कि जरीकेन हो गया, बोटल हो गया, उसका इस्तिमाल करके लोग कैसे अपने आपको बचा सकते हैं, तो उसका हमने यहां पे जिवन तर्म मॉग्रिल किया है, बरसाथ के जो भी हैं, कटर हैं, हाइड्रोलिक कटर हैं, अंजार वाटर कैमरा है, इत्यादी से हम पुरी तरह से लेस हैं, और कोई भी अगर आपाती स्तिती आई, तो हम रोग निपढ़ने के लिए सक्ष्या में सभी जित्ते हमारे पास में बार से सम्मंधित एक्यूपेंट्स हैं, उसकी टेस्टिंग कर लेते हैं, ताकि जुरत पढ़ने पर हम प्रभावी छित्रों पर ततकाल उसे उसे वहां तक पहुंचा सके, और जो प्रभावीत लोग हैं, उनके लिए रेस्क्यू कर सके, हमारे पास में पूरे प्रदेश में, लगबख हमारी स्टे आरेप की साथ की में हैं, और प्रती एक संभाग वार हमारे पास जितने भी एक्यूपेंट है, सभी संभावों में इसकी एक्यूपेंट्स के लिए दूर गसे नसीम फारू की की रिपोर्ट